Hello friends, welcome back to future IAS YouTube channel, जहां पर हम इंडिया की पॉलिटी पढ़ रहे हैं, UPSC तथा एमपीपीएससी और STATE PSC एग्ज़ाम है इनके लिए, हिंदी में, हिंदी मीडियम स्टूडेंटों के लिए। और यहाँ पर हमारा जो कंटेंट है वह NCERT बुक्स, साथ ही साथ M. Laxmikanth बुक्स और DD वासु जैसी बुक से कवर किया गया है। और हमारा जो पहला चैप्टर ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, यह हम पढ़ चुके हैं, तो यह यहाँ पर अपडेट होना है। तो और एक तरीके से देखा जाए तो हम ऐतिहासिक पृष्ठभूमि ही पढ़ रहे हैं, क्योंकि हमारा यह वाला चैप्टर है काफ़ी बड़ा हो जाता है, इसको कई पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। जैसा कि मैं आगे आपको बताता हूँ कि आपको जैसे पता ही है कि हम पॉलिटी को पांच भागों में, पांच पार्ट्स में या पिलर में डिवाइड करके पढ़ रहे हैं। और हमारा जो पहला पिलर है वह है संवैधानिक ढांचा। संवैधानिक ढांचा क्या होता है, इसका इतिहास हमने जाना, साथ ही संविधान कैसे बना, इसकी क्या विशेषताएं हैं, यह भी हमने जानी। आज हम जानेंगे संविधान का निर्माण और इसकी प्रमुख विशेषताएं। तो पहला हमारा जो चैप्टर है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, इसका लेक्चर अभी रिसेंटली ही कल ही अपलोड किया था मैंने। और आज हम पढ़ेंगे संविधान का निर्माण, संविधान सभा के बारे में जानेंगे, कैसे संविधान सभा का निर्माण हुआ, कौन-कौन इसके सदस्य रहे, क्या-क्या इसकी कमेटियां रही हैं। साथ ही हम संविधान की प्रमुख विशेषताओं के बारे में भी यहाँ पर पढ़ेंगे। उसके बाद हमारा अगला चैप्टर होगा वह होगा संविधान की प्रस्तावना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में ही पढ़ाया था कि किस तरीके से जो आज का संविधान है उसके बनने से पहले कंपनी शासन आया, फिर उसके बाद क्राउन रूल आया, और इतने सारे अमेंडमेंट्स एक्ट लाने के बाद हमारा जो आज का संविधान है वह यहाँ देखने को मिलता है। और यहाँ पर संविधान सभा के बारे में पढ़ने से पहले आपको पता ही है कि हम यहाँ से इतने पड़ाव क्रॉस कर कर ही यहाँ तक पहुँचे 1947। लेकिन 1947 जब भारत स्वतंत्र हुआ, उससे पहले 1946, जैसा कि अभी हम टाइमलाइन देखेंगे, संविधान सभा का निर्माण किया गया। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि संविधान सभा बनी। संविधान सभा बनी, इसके पीछे का रीजन यह था कि हमें अगर भारत को आज़ाद होना है, फ्रीडम चाहिए, तो फ्रीडम तो मिल जाएगा, लेकिन फ्री होने के बाद हम कैसे रहेंगे, हमारी सोसाइटी कैसे चलेगी, गवर्नमेंट कैसे रन होगी, गवर्नमेंट का सिलेक्शन कैसे होगा। तो उसके लिए हमें चाहिए था एक संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन।
तो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए एक संविधान सभा की ज़रूरत पड़ेगी, तो हमें एक संविधान सभा चाहिए। और इसकी अगर टाइमलाइन देखें तो संविधान सभा की मांग सबसे पहले 1924 में स्वराज पार्टी के द्वारा की गई। सबसे पहली मांग स्वराज पार्टी के द्वारा 1924 में ही, लगभग आज़ादी के चौबीस दूनी अड़तालीस, लगभग तेईस साल पहले यहाँ पर मांग कर दी गई थी। ठीक है, फिर उसके बाद 1934 में एम एन रॉय द्वारा संविधान सभा की पहली बार उचित तरीके से मांग की गई। इस पर विचार करने की बात कही गई। किसके द्वारा? एम एन रॉय के द्वारा। नाम याद रखिएगा इनका, 1934 में। फिर अगर 1935 को देखा जाए तो इंडियन नेशनल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात कहें आईएनसी, तो इन्होंने पहली बार 1935 में भारत का संविधान बनाने के लिए औपचारिक रूप से संविधान सभा की मांग की। एक तरीके से जो पॉलिटिकली मांग होती है वह मांग यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस ने की। फिर 1940 ब्रिटिश सरकार ने पहली बार 1940 के अगस्त प्रस्ताव आया था, इसमें इस मांग को स्वीकार कर लिया कि भारत जब आज़ाद होगा तो भारत की एक संविधान सभा होनी चाहिए। तो अगस्त ऑफर में इस मांग को स्वीकार कर लिया गया था 1940 में। याद रखें, यहाँ से वन लाइनर क्वेश्चन बन सकता है। फिर उसके बाद 1946 देखें तो संविधान सभा का गठन 1946 में कैबिनेट मिशन योजना द्वारा तैयार की गई योजना के तहत किया गया। ठीक है, अब देखिए कैबिनेट मिशन आया था, आपको पता ही होगा इतिहास अगर आपने पढ़ा होगा तो। इसके सदस्य कौन कौन थे? लॉरेंस, क्रिप्स और अलेक्जेंडर। ठीक है, यह कैबिनेट मिशन आया तो इसने 1946 में एक संविधान सभा का गठन किया इस मिशन के तहत। संविधान सभा का गठन कब हो गया? 1946 में। फिर अगर 1950 की बात करें तो देखिए 1946 में संविधान सभा बन गई। फिर यहाँ से 1950 में हमारा संविधान लागू हुआ 26 जनवरी। ठीक है, 26 नवंबर तक हमारा संविधान बन गया था और 26 जनवरी में यह 1950 में लागू हुआ। ठीक है, और इस संविधान जो सभा यहाँ 1946 में बनी है, इसका अंतिम सत्र 24 जनवरी 1950 को हुआ था। हालांकि यह 26 जनवरी 1950 से भारत की अंतरिम संसद के रूप में जारी रही। ठीक है, देखिए संविधान यहाँ लागू हो गया। चूंकि जो हमारे सांसद थे उस टाइम पे वह डायरेक्ट चुनाव के थ्रू नहीं आए थे, सभी नहीं आए थे, कुछ तो आए थे और कुछ लोग निर्वाचित होकर आए थे। ठीक है, उन्हें नॉमिनेट किया गया था। तो इसलिए यहाँ पर संविधान तो बना दिया इन लोगों ने, लेकिन जो हमारी संसद थी वह अंतरिम संसद के रूप में काम कर रही थी 1950 तक, ठीक है। जब तक कि उन्नीस सौ इक्यावन बावन में पहले चुनाव नहीं हुए तब तक यह अंतरिम सरकार के संसद के रूप में काम करती रही। संविधान भी बनाया इन्होंने, लागू भी किया और यह उन्नीस सौ इक्यावन और बावन तक अंतरिम संसद के रूप में काम करती रही। यहाँ पर याद रखिएगा, देखिए संविधान बन जाता है फिर उसके बाद क्या संसद या संविधान सभा डिसॉल्व हो जाती है, यह क्वेश्चन पूछा जाता है। तो नहीं, डिसॉल्व नहीं होती, यह अंतरिम संसद के रूप में काम करती है। कब तक? उन्नीस सौ इक्यावन बावन तक, जब तक कि पहले आम चुनाव नहीं हो जाते, पहली संसद का गठन नहीं हो गया, तब तक यह अंतरिम सरकार या संसद के रूप में काम करती रही। तो संविधान बनने के बाद इसको डिसॉल्व नहीं किया गया, यह अंतिम संसद के रूप में यहाँ पर काम करती रही जब तक कि नई सरकार या फिर नए चुनाव होकर नई संसद का गठन नहीं हो गया। तो यहाँ से एक क्वेश्चन ये भी बनता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए संविधान तो बनाया, इसको बनने में कितना टाइम लगा? तो इसको बनने में दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन लगे। साथ ही साथ ग्यारह सत्रों का आयोजन किया गया संविधान को बनाने में। आज का जो संविधान है जो देखने को मिलता है उसको बनाने में लगभग तीन साल का समय लग गया, जैसे कि दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन और ग्यारह सत्र। यह याद रखें, वन लाइनर क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है। संवैधानिक सलाहकार के रूप में कौन थे? तो आप देख सकते हैं एडवाइजर के रूप में बी एन राव, तो यह हमारे एडवाइजर थे संविधान के। कुल सदस्य की बात की जाए तो तीन सौ नवासी, अभी आगे क्वेश्चन आएगा तो यह आंकड़ा याद रखिएगा, यह क्वेश्चन का एक पॉइंट भी है। तीन सौ नवासी थी कुल सदस्यता, जिसमें ब्रिटिश भारत के सदस्यों की संख्या दो सौ छियानवे और रियासतों की सीटें लगभग तिरानवे सीटें थी। तो यहाँ से एक क्वेश्चन भी बनता है जो कि अभी आएगा। और जो यह कुल सदस्य हैं इनकी सीटों का आवंटन किस तरीके से जनसंख्या के बेसिस पर हुआ? तो एक सीट एक मिलियन पॉपुलेशन, ठीक है, दस लाख लोगों पर एक सीट यहाँ पर थी, जो कि आप यहाँ पर जनसंख्या के अनुपात को देख सकते हैं। तीन मुख्य समुदायों के बीच विभाजन हुआ था, ठीक है, मुस्लिम संख्या, सिख और सामान्य, इन तीन लोगों के, तीन जो समुदाय हैं इनके बीच में जनसंख्या का विभाजन करके सीटें आवंटन की गई थी। संविधान सभा की आंशिक रूप से निर्वाचित, देखिए संविधान सभा पूर्ण रूप से निर्वाचित नहीं थी, यानी कि पूरी तरीके से लोग जो संसद सांसद थे वह चुने नहीं गए थे, उनका इलेक्शन नहीं हुआ था। आंशिक रूप से इनका निर्वाचन हुआ था प्रांतीय विधानसभा द्वारा और आंशिक रूप से नामित थे। रियासत थी जो हमारे जो राजा महाराजा थे, इन्होंने अपने सदस्य यहाँ पर नामित किए थे, नॉमिनेट किए गए थे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से थे। तो कोई भी अगर क्वेश्चन पूछा जाए आपसे कि जो हमारी संविधान सभा थी, जो संसद थी उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस तक, तो वह पूर्ण रूप से निर्वाचित थी कि आंशिक रूप से? तो आपको आंसर देना है कि आंशिक रूप से निर्वाचित थी और आंशिक रूप से नामित थी।
प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा सदस्यों का एक अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव किया जाना था, जिन्हें स्वयं सीमित मताधिकार पर चुना गया था। देखिए, अब आपको मैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। सपोज मान लीजिए यह हमारी संसद है और ये हमारी विधानसभाएं हैं। तो विधानसभा में जो विधायक हैं, विधायक को मैं बी से डिनोट कर देता हूँ, सांसद को यहाँ पर मैं एस से डिनोट कर देता हूँ। अब जो यह सांसद हैं, इनका चुनाव होना था विधायकों के थ्रू, और जो विधायक हैं यह भी आंशिक रूप से, पूर्ण रूप से यहाँ पर इनका चुनाव नहीं हुआ था, अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए थे। ठीक है, जो कि मैंने अभी आपको यहाँ बताया। जो हमारे जो विधानसभा के प्रांतीय सदस्य थे यह भी अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए थे। ठीक है, जिन्हें स्वयं सीमित मताधिकार पर चुना गया था। ठीक है, मतलब कहने का एक तरीका ये है कि जो यहाँ पर आप समझें कि जो सांसद हैं उनको इन विधायकों के थ्रू चुना जाना था, जैसा कि राज्यसभा में आपको देखने को मिलता है। और यह लोग भी एक सीमित मताधिकार, यानी कि लगभग 10% पॉपुलेशन के पास वोटिंग राइट है, इनके द्वारा चुना गया। ये नहीं कि 100% जो पॉपुलेशन है इनके पास वोटिंग राइट, ऐसा कुछ नहीं था। सिर्फ कुछ लोगों द्वारा इन विधायक को चुना गया, फिर इन विधायकों ने इन सांसदों को चुना। एक एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझा रहा हूँ, तो आप यहाँ पर समझिएगा। तो कुछ इस तरीके से सीमित मताधिकार पर चुने गए जो सदस्य थे उन्होंने प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा सांसदों को चुना गया अप्रत्यक्ष रूप से। ठीक है, डायरेक्ट चुनाव नहीं हुए, अप्रत्यक्ष चुनाव हुए, जो कि मैंने अभी आपको बताया कि आंशिक रूप से निर्वाचित थे, और वो भी अप्रत्यक्ष रूप से, डायरेक्ट चुनाव नहीं हुआ। डायरेक्ट सांसद, संसद जो सांसद होते हैं इनको लोगों ने नहीं, जनता, जे बना देता हूँ, जनता के द्वारा नहीं चुना गया था। ठीक है, इनको यहाँ पर विधायकों के द्वारा चुना गया था, और विधायकों को भी जनता के द्वारा चुना गया, लेकिन 10% पॉपुलेशन जो पढ़ी लिखी थी, जिनके पास धन दौलत और जमीन जायदाद थी, उन लोगों ने चुना था। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर हमारी जो पहली संसद बनी थी वह चुनी गई थी। अब देखिए यहाँ पर सार्वभौमिक मताधिकार, सार्वभौमिक मताधिकार की शुरुआत संविधान का एकमात्र प्रावधान था जो लगभग बिना किसी बहस के पारित हुआ। मतलब आप सोच सकते हैं कि सभी जो 21 वर्ष उस टाइम पे जो चुनाव में वोट देने का अधिकार था वो 21 वर्ष के ऊपर वाले लोगों के लिए था। तो मतलब जो सार्वभौमिक मताधिकार है एक ऐसा मुद्दा था जिस पर किसी प्रकार की कोई बहस नहीं हुई और इसको संविधान में बिना किसी बहस के शामिल किया गया। एकमात्र ऐसा प्रावधान यह था, यह भी आप याद रखें। आगे चलते हैं तो एक क्वेश्चन आता है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था। क्वेश्चन है, संविधान सभा की संरचना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान सभा की कुल क्षमता या शक्ति तीन सौ नवासी थी। प्रत्येक प्रत्येक प्रांत और रियासत को उनके संविधान संबंधित जनसंख्या के अनुपात में सीटें आवंटित की गई थी। प्रत्येक ब्रिटिश प्रांत को आवंटित सीटों को चार मुख्य समुदायों, हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई के बीच में विभाजित किया गया था। रियासतों के प्रतिनिधियों को रियासतों के प्रमुख द्वारा नामित किया गया था। तो आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है, कौन सा इसका आंसर सही है। यह मैं आपको डिटेल में पढ़ा चुका हूँ अभी पिछली स्लाइड में, तो उम्मीद करता हूँ यह आंसर आप जरूर देंगे। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए, संविधान सभा बन गई, संविधान सभा ने संविधान का निर्माण किया। तो यह संविधान जो सभा जो बनी, इसका एक काम तो संविधान बनाना था, लेकिन और क्या-क्या इसने कार्य किए। तो देखिए, संविधान सभा की जो पहली बैठक है 19 दिसंबर 1946 को हुई थी। मुस्लिम लीग ने इसका बहिष्कार किया था। इसमें 211 सदस्यों ने भाग लिया था, क्योंकि मुस्लिम लीग के जो सदस्य थे उन्होंने बहिष्कार किया और उन लोगों ने भाग नहीं लिया, जिसके चलते यहाँ पर सिर्फ 211 सदस्य भाग ले सके। सभा के अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, क्योंकि यह सबसे बुजुर्ग सदस्य थे और उस टाइम पे जो फ्रांसीसी प्रथा थी कि जो सबसे बुजुर्ग सदस्य होंगे उनको यहाँ पर अस्थायी अध्यक्ष बनाया जाएगा, जो कि डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना गया, चुनकर यहाँ पर बनाया गया। और इससे पहले यहाँ पर इनको नामित कर दिया गया, नॉमिनेट कर दिया गया कि जो सबसे बुजुर्ग सदस्य होंगे, जो सबसे सीनियर सदस्य होंगे, उनको यहाँ पर अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। दो उपाध्यक्ष थे यहाँ पर, एच सी मुखर्जी और वी टी कृष्णमाचारी। तो इन दोनों के नाम याद रखें, यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है। एच सी मुखर्जी और वी टी कृष्णमाचारी दोनों ही यहाँ पर उपाध्यक्ष थे। तो यह क्वेश्चन भी यहाँ बनता है कि दो उपाध्यक्ष थे कौन कौन। उद्देश्यों का प्रस्ताव, ठीक है, यानी कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, यह 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत किया गया। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, इसके बारे में भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है। और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को अगर हम प्रीएम्बल से कंपेयर करें, दोनों लगभग सेम ही आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। तो याद रखें 13 दिसंबर और 9 दिसंबर, ये दो डेट बहुत बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। रियासतों के प्रतिनिधि जो संविधान सभा से दूर रहे थे, धीरे धीरे इसमें शामिल होने लगे। जब संविधान बनने लगा, जब यहाँ पर मीटिंग स्टार्ट हो गई और जब राजाओं को लगा कि नहीं अब भारत आज़ाद हो जाएगा और संविधान का निर्माण हो रहा है, तो वह भी धीरे धीरे इसमें आ गए। जैसा कि हमने यहाँ देखा था कि मुस्लिम लीग ने यहाँ पर बॉयकट किया था, और जो राजा महाराजा थे वह भी यहाँ पर दूर रह रहे थे, अब वह भी धीरे धीरे संविधान में, संविधान सभा में आना शुरू हो गए। माउंटबेटन योजना आई जो कि 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस में आई, के विभाजन को स्वीकार करने के बाद भारतीय डोमिनियन के मुस्लिम लीग के सदस्य भी आ गए। अब देखिए, जब माउंटबेटन प्लान आया या फिर माउंटबेटन योजना आई 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को, इसने पाकिस्तान और इंडिया का विभाजन स्वीकार कर लिया। तो अब ऐसे में कुछ मुस्लिम थे जो कि पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे, तो उनने भी यहाँ पर अपनी सदस्यता सभा में शामिल हो गए, यानी कि अपनी सदस्यता अपना ली। जो अभी हमने शुरू में देखा था कि यहाँ पर बॉयकट कर रहे हैं मुस्लिम लीग के सदस्य, अब वो भी इसमें आने लग गए क्योंकि उन्हें पता था कि अब भारत आज़ाद होने वाला है और पाकिस्तान बनने वाला है। तो ऐसा, ऐसे में अगर उनको पावर में रहना है और उनको अधिकार चाहिए तो उनको सभा में आना ही पड़ेगा। तो वह इस तरीके से सभा में शामिल हो गए। आगे देखें तो संविधान सभा की समितियां बनाई गई। तो देखिए संविधान सभा की समितियां जो है इंपॉर्टेंट, वह तो यहाँ पर आठ मुख्य मेजर कमेटी हैं जो आठ हैं, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन आता है तो इनको डिटेल में हम यहाँ पर पढ़ेंगे और याद भी करना पड़ेगा आपको। उसके अलावा यहाँ पर तेरह कमेटियाँ हैं जो छोटी लघु कमेटियाँ हैं, इनको आप पढ़ लीजिएगा होमवर्क के तौर पर। यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन आजकल जो UPSC का पैटर्न चल रहा है, हो सकता है यहाँ से भी एक आध क्वेश्चन बन जाए। लेकिन जो आठ मुख्य हैं इनको तो हमें पढ़ना ही रहता है। तो यहाँ पर जो पहली है वह है संघ शक्ति समिति, यूनियन पावर कमेटी। इसके जो अध्यक्ष थे वह थे जवाहरलाल नेहरू। तो यह याद रखें, यूनियन की बात हो रही तो वहाँ पर जवाहरलाल नेहरू आपको देखने को मिलेंगे। संघ संविधान समिति, यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, जहाँ यूनियन देखने को मिल रहा है वहाँ पर आपको जवाहरलाल नेहरू देखने को मिल रहा है। अब प्रांत की बात करें, प्रांतीय संविधान समिति, तो यहाँ पर आपको सरदार पटेल देखने को मिल रहे हैं। मसौदा या ड्राफ्टिंग कमेटी या प्रारूप कमेटी, तो इसमें तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर हैं, इन्होंने ही हमारा संविधान का जो प्रारूप मसौदा है या ड्राफ्ट है वह तैयार किया था। मौलिक अधिकार, अल्पसंख्या और जनजातीय तथा बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति, advisory committee on fundamental right of minorities and tribal and excluded area, यह सरदार पटेल, ठीक है, तो यह भी आप याद रख सकते हैं। नियम प्रक्रिया समिति, रूल्स कमेटी की बात करें तो राजेंद्र प्रसाद, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद उस टाइम पे अध्यक्ष थे संविधान सभा के, तो जो रूल्स और रेगुलेशन चल रहे थे उसके अध्यक्ष तो यही होंगे। राज्य समिति की बात कहें तो इसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। राज्यों के साथ किस तरीके से निगोशिएशन करना है, किस तरीके से भारतीय यूनियन में उनको शामिल करना है, ठीक है। तो देखिए यूनियन की बात हो रही है जहाँ पर, वहाँ पर जवाहरलाल नेहरू आ रहे हैं, तो यहाँ इस तरीके से आप माइंड मैप बना सकते हैं। फिर संचालन समिति की बात करें, स्टीयरिंग कमेटी, तो यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। देखिए जो संसद है हमारी, उसके अध्यक्ष तो आपको यहाँ पर संविधान सभा के अध्यक्ष आपको देखने को मिल गए यहाँ पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब जो हाउस है, ठीक है, चाहे लोअर हाउस हो या अपर हाउस, यहाँ पर एक ही हाउस था उस टाइम पे, तो जो हाउस है इसके अध्यक्ष ही हैं, तो यहाँ पर जो भी संचालन होना है और जो भी रूल्स रेगुलेशन बनना है, रूल्स हो गए या फिर स्टीयरिंग हो गया, स्टीयरिंग कमेटी देख रेख करना, तो उसकी निगरानी किसके पास होगी? अध्यक्ष के पास। और उस टाइम पे अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इस तरीके से आप कुछ माइंड मैप बनाकर चल सकते हैं, जिससे आपको यह सारी आठों की आठों कमेटियां याद हो जाएंगी। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मसौदा समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी हो गई या फिर प्रारूप कमेटी, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि संविधान का प्रारूप इसी कमेटी ने बनाया था और इसके जो अध्यक्ष थे वह डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, तो इसलिए यह कमेटी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो सभी समितियों में सबसे महत्वपूर्ण और केंद्रीय समिति सात सदस्य, सात सदस्य थे, जैसा कि आप यहाँ पे आप लिस्ट देख सकते हैं कि सात सदस्य हैं। इनको हम अभी समझेंगे कौन कौन से सदस्य थे। मसौदा समिति थी, ठीक है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, केंद्रीय समिति थी, जो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को गठित की गई थी, ठीक है। इस समिति को नए संविधान के मसौदे को तैयार करने का कार्य सौंपा गया था। इस समिति के सदस्य, अब देखिए भारत आज़ाद हो चुका है 29 अगस्त तक, यानी कि 15 अगस्त को आज़ाद हो चुका है। 29 अगस्त को यहाँ पर हमारी एक मसौदा समिति बन गई है कि संविधान बनना है, और उसके अध्यक्ष किसको बनाया गया? अंबेडकर जी को। और इसके साथ साथ जो मेंबर थे इनके साथ वह थे N Gopalaswami Ayyangar, Alladi Krishnaswami Ayyar, doctor K M Munshi, Syed Mohammad सदा सदाउल्लाह सदुल्लाह, कुछ भी प्रोनाउंस कर सकते हैं आप इसको, थोड़ा सा देख लीजिएगा। एन माधव राव, जिन्होंने बी एल मित्तर की जगह ली, जिन्होंने स्वास्थ्य समस्याओं के कारण इस्तीफा दे दिया था, ठीक है। इस्तीफा याद रखें, किसने? बी एल मित्तर ने इस्तीफा दिया था, स्वास्थ्य सही नहीं था इनका, उनको रिप्लेस किया था एन एन माधव राव ने। फिर देखें तो टी टी कृष्णमाचारी आ गए यहाँ पर, जिन्होंने 1948 में निधन हो चुके डीपी खेतान, खेतान जी को याद रखें, इनका निधन हो गया था, तो इनको रिप्लेस किया था टी टी कृष्णमाचारी ने। तो ये हमारे सात सदस्य कुछ इस तरीके से थे। मसौदा समिति ने विभिन्न समितियों के प्रस्तावों पर विचार करने के बाद भारत के संविधान का पहला मसौदा तैयार किया, जो फरवरी 1948 में प्रकाशित हुआ, ठीक है। तो अब देखिए 29 अगस्त को यहाँ पर समिति बन चुकी है उन्नीस सौ सैंतालीस में, और फरवरी 1948 में यहाँ पर पहला मसौदा तैयार भी कर लिया है इस समिति ने। भारत के लोगों को मसौदे पर चर्चा करने का और संशोधन प्रस्तावित करने के लिए आठ महीने का समय दिया गया। तो देखिए, जो पहला यहाँ पर ड्राफ्ट बना, मसौदा बना, उसको लोगों को डिस्कस करने के लिए आठ महीने का समय दिया गया। मसौदा समिति ने दूसरे मसौदा तैयार किया जो अक्टूबर 1948 में प्रकाशित हुआ। मसौदा समिति ने अपने अपने मसौदे को तैयार करने में छः महीने से कम समय लिया। कुल मिलाकर मसौदा समिति ने केवल 141 दिनों की बैठक ली। 141 दिनों में हमारी जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी, इसने पूरा संविधान की मसौदा तैयार कर लिया था। तो लगभग बहुत कम समय में, तो आप समझ सकते हैं कि इन्होंने दिन रात एक कर कर, इतनी मेहनत कर कर 141 दिनों में संविधान बना दिया। जैसा कि अंग्रेज कहा करते थे कि भारतीयों को कुछ नहीं आता है, वह एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलाएंगे, कैसे संविधान चलवाएंगे, तो हंसते थे वो लोग कि हम पिछड़े हैं, हमें कुछ नहीं आता। और जैसे ही हमारे हाथ में पावर आई, हम आज़ाद हुए, तो हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी थे और फिर जो हमारे संविधान सभा के मेंबर थे, इन लोगों ने यहाँ पर करके दिखाया कि भारत किसी से कम नहीं, भारत के लोगों किसी से कम नहीं है। उन्होंने मात्र एक सौ इकतालीस दिनों की बैठक ली और जो हमारा संविधान है इसका प्रारूप यहाँ पर तैयार कर दिया। अब देखिए, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, यह एक क्वेश्चन है, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, तो आप इसका आंसर यहाँ पर सीधा सीधा बी आर अंबेडकर लगा सकते हैं। आगे चलते हैं, संविधान सभा द्वारा किए गए कार्य। अब देखिए, संविधान सभा ने बहुत सारे कार्य किए। एक तो संविधान निर्माण का कार्य चल ही रहा है, इसका प्रारूप समिति वगैरह बना दी उसने, यहाँ पर अपने ड्राफ्ट यहाँ पर पब्लिश कर दिए, यहाँ पर लोगों की राय पूछी गई, अमेंडमेंट किए गए और एक सौ इकतालीस दिन की बैठक के बाद हमारा संविधान के जो प्रारूप है वह तैयार कर दिया। इसके अलावा भी बहुत कुछ कार्य किए, जैसे कि संविधान बनाना और सामान्य कानूनों को लागू करना। मई उन्नीस सौ उनचास में भारत की साम्राज्य संघ की सदस्यता को मान्यता दी। ठीक है, भारत यानी कि साम्राज्य संघ, कॉमनवेल्थ की बात कर रहे हैं, तो इसकी भी मान्यता सदस्य के लिए इसकी मान्यता दे दी। फिर 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। अब यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक है, तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा भारत देश आज़ाद होने से पहले ही यहाँ पर हमारे जो जो राष्ट्रीय ध्वज है उसको अपना लिया गया था। 22 जुलाई को, 15 अगस्त को हमें आज़ाद हुए, उससे पहले ही राष्ट्रीय ध्वज अपना लिया गया। तो इस तरीके से आप याद रखें। फिर जब हमारा देश आज़ाद हो गया, संविधान लागू होने के दो दिन पहले 24 जनवरी 1950 राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय गीत इनको अपनाया गया। फिर 24 जनवरी को ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का पहला राष्ट्रपति चुना गया। तो यह तीन घटनाएं हैं जो लास्ट की, यह 24 जनवरी से लिंक है। ठीक है, 24 जनवरी 1950, और जो राष्ट्रीय ध्वज वाली है वह है उन्नीस सौ सैंतालीस बाईस जुलाई। तो इस तरीके से आप ये डेट याद रखें, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है।
संविधान जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया, में एक प्रस्तावना थी, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, आठ अनुसूचियाँ शामिल थी और यहाँ पर 22 पार्ट भी थे। ठीक है, ये अभी हम आगे इनको देखेंगे, कंपेयर भी करेंगे। अब देखिए, यह तो 26 नवंबर की बात है। हमारा संविधान जो हमारा संपूर्ण रूप से लागू हुआ वह 26 जनवरी को प्रारंभ हुआ। यह प्रारंभ की तारीख रखी गई। अब 26 जनवरी को ही क्यों अपनाया गया, उसके पीछे का रीजन यह है कि 1930 में पूर्ण स्वराज दिवस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर सत्र दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को मनाया गया। यानी कि देखिए, जो पूर्ण स्वराज दिवस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर सत्र में इसको मनाया गया था, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में मनाया गया था। तो इस डेट को देखते हुए यहाँ पर 26 जनवरी को यहाँ पर मनाया गया था उस टाइम पर। तो जो लाहौर सत्र हुआ था दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में मनाया गया था, उसके तहत ये डिसाइड किया गया था कि 26 जनवरी 1930 को हम पूर्ण स्वराज दिवस मनाएंगे। ठीक है, किसके द्वारा? राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा, लाहौर सत्र उन्नीस सौ उनतीस। और यहाँ पर 26 जनवरी 1930 में हमने पूर्ण स्वराज दिवस मनाया था हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने। तो इस डेट को देखते हुए यहाँ पर 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान संपूर्ण रूप से लागू हो गया और हमारा संविधान बन के तैयार हो गया था 26 नवंबर को। कुछ प्रावधान यहाँ पर लागू भी हो चुके थे उस टाइम पे, लेकिन पूरी तरीके से देखा जाए तो 26 जनवरी, तो यह डेट आप याद रखें। संपूर्ण या फिर पूर्ण स्वराज दिवस मनाया गया था, इसके चलते हुए यह स्टेट को अपनाया गया। अब देखिए नोट, प्रस्तावना को संविधान के संपूर्ण इनएक्टमेंट के बाद अपनाया गया था ताकि यह संविधान की दर्शन शास्त्र के साथ मेल खा सके। जो हमारे संविधान सभा के सदस्य थे, मेंबर थे, उन्होंने प्रस्तावना को सबसे बाद में लागू किया या फिर बनाया या फिर ये कहें कि इनेक्ट किया। तो उसके पीछे का रीजन यह था कि जो हमारा संविधान है उसकी एक झलक हमारी प्रस्तावना में दिख जाए, दर्शन शास्त्र दिखे हमारे संविधान का कि संविधान में क्या क्या प्रावधान है, एक झलक दिख जाए, इसलिए इसको सबसे बाद में इनेक्ट किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर संविधान सभा और संविधान की आलोचना। देखिए, संविधान सभा और उसकी जो संविधान बना उसकी यहाँ पर आलोचना की गई लोगों के द्वारा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं प्रतिनिधित्व की कमी। अब कहते हैं कि हमारे यहाँ पर उतने ज्ञानी लोग नहीं हैं, प्रतिनिधित्व अच्छा नहीं हुआ, इसकी यहाँ पर कमी देखने को मिली। संविधान सभा को सीधे तौर पर भारत की जनता द्वारा सार्वभौम बयस मताधिकार के आधार पर चुना नहीं गया। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया था कि जो हमारे सांसद हैं और फिर जो हमारे विधायक हैं, इन विधायक को दस प्रतिशत लोगों ने चुना, ठीक है। अब इन विधायकों ने इन सांसदों को चुना, तो डायरेक्ट जनता ने यहाँ पर नहीं चुना था सांसदों ने, जिन्होंने हमारा संविधान बनाया। तो यहाँ पर प्रतिनिधित्व की कमी बताई गई कि लोगों को डायरेक्ट सार्वभौम मताधिकार नहीं दिया गया और सभी लोगों ने इलेक्शन में वोट नहीं डाला, इसलिए यहाँ पर जो चुनाव है वह नहीं किया गया, इसलिए हमारा जो प्रतिनिधित्व है आधा रह गया। और जो हमारे लोग आने चाहिए थे, हो सकता है और भी लोग हैं जो और भी पढ़े लिखे लोग हैं जो नहीं चुने जा सके। जैसे आप एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं कि जो बी आर बी आर अंबेडकर हैं, यह कभी चुनाव नहीं जीते, ठीक है, क्योंकि यह दलित वर्ग से आते थे और उस टाइम पर दलित लोगों के पास वोट देने का अधिकार नहीं था। इनको नॉमिनेट करके यहाँ पर सभा में लाया गया। सरदार पटेल नेहरू जी ने इनको खास तौर पर बुलाया कि आपको आना है, आपको संविधान निर्माण में विशेष भूमिका निभानी है। तब यह जाकर सदस्य बने, नॉमिनेटेड सदस्य बने, लेकिन यह इलेक्शन कभी नहीं जीत पाए। यह एक सोचने वाली बात है। तो इसलिए हमारा जो प्रतिनिधित्व है इसकी कमी यहाँ पर बताई जा रही है। फिर देखें तो कांग्रेस का प्रभुत्व था, हाँ यह कह सकते हैं, क्योंकि सभा की जो बयासी प्रतिशत सीटें हैं यह राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस के पास थी, तो कांग्रेस का यहाँ डोमिनेशन था, तो उन्होंने जैसा चाहा वैसा संविधान का निर्माण किया। फिर अनभारतीय और पश्चिमी संविधान का अनुकरण, यानी कि संविधान जो बना है वह भारतीय नहीं है और इसमें पश्चिमी जो अनुकरण है वह देखने को मिलता है। जैसा कि संविधान को भारतीयता से दूर और पश्चिमी संविधानों का दासवत अनुकरण कहा गया है, क्योंकि देखिए संविधान है यह हमारा उधार लिया गया संविधान कहा जाता है। लगभग साठ प्लस देशों से संविधान के जो प्रावधान है वह उधार लिए गए हैं, जो कि हम आगे आने वाली स्लाइड्स में समझेंगे। तो जो उधार लिए गए हैं, जो पश्चिमी देशों के संविधानों से लिया गया है, तो इसमें भारतीयता देखने को नहीं मिलेगी, पाश्चात्य की जो प्रावधान है वह देखने को मिलेंगे, इसलिए इसको अनभारतीय या पश्चिमी संविधान का अनुकरण कहा जा रहा है। समय खर्चीला कार्य, ठीक है। अब लोग कह रहे हैं कि अंतिम मसौदा तैयार करने में लगभग तीन साल लग गए, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन, जैसा कि हमने देखा इतना टाइम लग गया, लगभग तीन साल। तो लोग कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा समय लग गया संविधान को बनाने में। शायद अमेरिका का जो संविधान है वह छः महीने में तैयार हो गया था, ऐसा भी लोगों ने कहा। लेकिन आप सोच सकते हैं कि भारत आज़ाद हुआ है, लोगों के पास रिसोर्सेज नहीं है, फंड नहीं है, फिर भी यहाँ पर भारत देश ने जिस तरह से करके कम से कम समय में संविधान बनाया, ठीक है। तो यह भी सोचने की बात है, यहाँ पर क्रिटिसिज्म तो चलता ही रहेगा।
भारी भरकम आकार और जटिल भाषा, ठीक है, तो संविधान बहुत बड़ा हो चुका है, तीन सौ पंचानवे आर्टिकल, आठ अनुसूचियां, पच्चीस पार्ट, बहुत ज़्यादा बड़ा संविधान हो गया है। लोग इसको कब तक पढ़ते रहेंगे, बहुत समय लगेगा इसको पढ़ने में, समझने में। और जो भाषा है वह भी काफ़ी जटिल है। इसे कानूनी पेशेवरों का स्वर्ग कहा गया है, क्योंकि देखिए उस टाइम पे जितने भी सदस्य थे, चाहे नेहरू जी हों, पटेल हों, अंबेडकर जी हों, तो वह बाहर से पढ़ के आए थे और सब वकील वगैरह थे, ठीक है, एडवोकेट वगैरह थे, बैरिस्टर थे, तो उनकी जो भाषा रही वही रही और अंग्रेजी भाषा का उनके ऊपर ज़्यादा प्रभाव रहा, तो जो भाषा है बहुत ज़्यादा वो हो गई, जटिल हो गई, जिससे कि मतलब इन कानूनी जो लोग थे, जो वकील लोग थे, उनका पेशेवरों का स्वर्ग इसको कह दिया गया। गांधीवादी सिद्धांतों के विपरीत, ठीक है, गांधी जी कुछ अलग ही तरीके का संविधान वगैरह देखते थे, चाहते थे, ठीक है, तो इसको इस, इस गांधी जी के सिद्धांतों के विपरीत बताया गया। हालांकि पूरी तरह से अलग नहीं किया, ठीक है, कुछ प्रावधान यहाँ पर गांधी जी वाले भी रखे गए, लेकिन संविधान गांधीवादी सिद्धांतों से मेल नहीं खाता। देखिए गांधी जी का कुछ अलग ही विजन था, वो आप इतिहास में पढ़ेंगे, वो किसी और तरीके का देश चाहते थे और उसके देश में अलग ही तरीके का संविधान चाहते थे, ठीक है, तो उनके जो विचार हैं उनसे मेल नहीं खाता, लेकिन कुछ प्रावधान उनके भी यहाँ पर संविधान में देखने को मिल जाते हैं। कम्युनिस्टों का संसदीय लोकतंत्र का विरोध, ठीक है, कम्युनिस्ट ने संसदीय लोकतंत्र का विरोध किया। जो कम्युनिस्ट लोग थे उनने संसदीय लोकतंत्र का विरोध किया कि संसद का लोकतंत्र नहीं होना चाहिए। 1935 के अधिनियम की कार्बन कॉपी या संशोधित संस्करण, जो 1935 का जो अधिनियम आया था, हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, उसकी कार्बन कॉपी, उसके बहुत सारे यहाँ पर प्रावधान लेकर सीधे या तो संशोधित करके संस्करण कर दिए हैं या फिर सीधे कॉपी पेस्ट कर दिए हैं, ठीक है, या फिर थोड़ा बहुत इसमें संशोधन करके इनको अपनाया गया है। संविधान को 1935 के अधिनियम की नकल या संशोधित संस्करण कह सकते हैं कि 1935 का जो अधिनियम आया था, या तो इसकी बिल्कुल कार्बन कॉपी, कॉपी पेस्ट है, ठीक है, या फिर थोड़ा सा इसको अमेंड कर दिया गया है और फिर इसको लागू कर दिया गया है, इसको इनेक्ट कर दिया गया है। तो सीधा सीधा यहाँ पर यह इनके द्वारा क्रिटिसिज्म किया जा रहा है। आगे चलते हैं अब तो संविधान की प्रमुख विशेषताएं देख लेते हैं। अब हमारा जो संविधान सभा वाला पार्ट था वह तो खत्म हो गया, संविधान भी बन गया, संविधान सभा का निर्माण हुआ था संविधान बनाने में के लिए, और जो भी उनने कार्य किए वह है, उनकी विशेषताएं, उनका क्रिटिसिज्म हमने देख लिया। अब हम यहाँ देखते हैं जो संविधान बनाया गया है इसकी क्या क्या विशेषताएं हैं, इसकी प्रमुख विशेषताएं देखते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह उधार लिया गया संविधान है, उधार लिया गया संविधान साठ प्लस देशों से संविधान को संदर्भित किया गया है। तो यहाँ पर अंबेडकर जी ने ही संविधान सभा में कहा था कि हालांकि हमने संविधान एक तरीके से उधार लिया है, लेकिन पूरी तरीके से उधार नहीं लिया गया है। हमने साठ प्लस देशों से संविधान को पढ़ा है और उस संविधान से वही प्रावधान लिए हैं जो इंडियन सोसाइटी के लिए लाभकारी हैं, ठीक है, लाभकारी हैं और उनको संशोधित करके यहाँ पर लागू किया है ताकि जो भारतीय सोसाइटी है उसके हिसाब से यह यहाँ पर चल सके। ऐसा नहीं है कि हमने साठ देशों से संविधान के प्रावधान लिए और कॉपी पेस्ट कर दिए, हमने इनको मॉडिफाई किया है भारतीय सोसाइटी के अनुसार। तो यह अंबेडकर जी ने कहा था। नैतिकता का मिश्रण, ठीक है, कठोरता है, लचीलापन भी है, ठीक है, तो नैतिकता का यहाँ पर मिश्रण मिलेगा, कठोर भी है, लचीला भी है। अब कठोर कैसा है, जैसा कि अमेरिका का संविधान है, यानी कि बहुत आसानी से संविधान को संशोधित नहीं किया जा सकता, आधे राज्यों की अनुमति चाहिए संविधान को संशोधन करने के लिए, प्लस टू थर्ड मेजोरिटी भी चाहिए यहाँ पर, तो इसलिए संविधान को आसानी से संशोधित नहीं किया जा सकता। अब जब संविधान संशोधन वाला चैप्टर आएगा उसमें मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा, और आप यहाँ से सिर्फ इतना समझ लें कि अमेरिका का संविधान है जो, उसको आसानी से संशोधित नहीं किया जा सकता, बहुत कठोर है संशोधन करना, और लचीलापन भी है। ब्रिटिश जो संविधान है इसकी तरह आसानी से इसको संशोधित भी किया जा सकता है, ठीक है। तो जो ब्रिटिश संविधान है उसको आसानी से संशोधित किया जाता है, तो यह लचीलापन भी देखने को मिलता है। और भारतीय संविधान यह दोनों का मिश्रण है, जिसे नैतिकता का मिश्रण कह सकते हैं। तो भारतीय संविधान ना तो ज़्यादा कठोर है ना ज़्यादा लचीला है, मिश्रण है दोनों का, कि आसानी से कुछ प्रावधान है जो आसानी से संशोधित नहीं किए जा सकते हैं और कुछ प्रावधान ऐसे हैं जिनको आसानी से संशोधित किया जा सकता है। तो यहाँ पर यह कहा गया है। संसदीय संप्रभुता, ब्रिटेन, ब्रिटेन में जो सोवरेनिटी है संसद की वह देखने को मिलती है। साथ ही साथ न्यायिक सर्वोच्चता यूएस, इन दोनों का संश्लेषण है। देखिए यूएस में जो न्यायिक सर्वोच्चता है इसको तवज्जो दी जाती है और ब्रिटेन में संसदीय संप्रभुता को यहाँ पर माना जाता है। भारत में यह दोनों को देखने को मिलेगा, एक तरीके से सेपरेशन मिल जाएगा कि संसद का जो कार्य क्षेत्र है उसमें तो संसद ही पूरा काम करेगी और कोई यहाँ पर हस्तक्षेप नहीं करेगा। और जो न्यायिक सर्वोच्चता है यह भी बरकरार है कि अगर जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है वह अपने क्षेत्र में काम कर रहा है तो वहाँ पर कोई भी हस्तक्षेप नहीं कर सकता। ये एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हैं, एक दूसरे के कार्य क्षेत्र में यहाँ पर हस्तक्षेप नहीं कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यह बार बार कहा है, साथ ही संसद में भी बार बार यह बात की जाती है। संघीय प्रणाली के साथ एकात्मक प्रवृत्ति, क्वासी फेडरल, सहकारी संघवाद। देखिए संघीय प्रणाली यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई, फिर यहाँ पर State Government हो गई, ठीक है। तो इनका संघ है, यह भी देखने को मिलता है। क्वासी फेडरल पूरी तरीके से नहीं, आधा संघ है, ठीक है। यहाँ पर मैं इंडिया का मैप बना दूँ, पश्चिम बंगाल, मद्रास, बॉम्बे, ये हम पढ़ते आए, अवध, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश यहाँ पर हो गया, केरला हो गया, फिर गुजरात हो गया, यहाँ पर राजस्थान हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गया, नॉर्थ ईस्ट स्टेट हो गए। तो यह अपने अपने क्षेत्र में काम करते हैं, इनकी अपनी अपनी सरकारें हैं, लेकिन एक अम्ब्रेला टर्म आती है कि भारत देश एक केंद्र सरकार है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसके अंडर ही यह है, ठीक है। तो क्वासी फेडरल कह देते हैं, ठीक है। ना तो पूरी तरीके से फेडरल है कि राज्य अपने मन मर्जी से कुछ काम कर रहे हैं, इनको काम करना पड़ेगा संविधान के हिसाब से, ठीक है। और राज्य केंद्र सरकार है वह भी अपने तरीके से पूरे देश में काम नहीं कर सकती, ठीक है, उसको भी संविधान के अनुसार ही काम करना पड़ेगा। तो देखिए यह क्वासी फेडरल है, सहकारी संघवाद इसी को बोलते हैं कि पूरी तरीके से यह संघवाद भी नहीं कह सकते, जरूरत पड़ती है तो यह पूरा भारत देश बन जाता है, और नॉर्मल कंडीशन है तो यहाँ पर राज्य भी काम कर रहे हैं। इमरजेंसी में यहाँ पर आपको केंद्र सरकार बन जाएगी, पूरी पूरा इंडिया हो जाएगा, ठीक है। और नॉर्मल सिचुएशन है हमारी तो यहाँ पर अलग अलग राज्य अपने हिसाब से काम करते नजर आएंगे, इसीलिए यहाँ पर क्वासी फेडरल है। मौलिक अधिकार भी यहाँ पर रखे गए हैं जो कि भाग तीन में हम पढ़ेंगे। इसके अलावा डीपीएसपी राज्य की नीति निर्देशक तत्व जो कि भाग चार में हम पढ़ेंगे, ठीक है। और मूल कर्तव्य जो कि भाग चार ए में हम पढ़ेंगे। फंडामेंटल ड्यूटी हो गई, फंडामेंटल राइट हो गए, directive principle of state policy, DPSP, राज्य की नीति निर्देशक तत्व, इन सब का मिश्रण यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा जो कि हम आने आगे आने वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। धर्मनिरपेक्ष राज्य, यह बयालीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत हमारी जो प्रस्तावना है इसमें जोड़ा गया, और इससे संबंधित जो अनुच्छेद है वह चौदह, पंद्रह, सोलह, पच्चीस से तीस, चवालीस, यह संविधान हमारे जो धर्मनिरपेक्ष राज्य है उसके लिए यहाँ पर देखने को मिलते हैं उससे संबंधित। और यह जो धर्मनिरपेक्ष राज्य का वर्ड है वह बयालीसवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया। उन्नीस सौ पचास में यह नहीं था, याद रखिएगा। क्वेश्चन भी यहाँ पर आ चुका है इससे संबंधित, जो कि हम अभी प्रैक्टिस भी करेंगे। सार्वभौम मताधिकार, ठीक है, इक्कीस साल की उम्र के जो सभी लोग थे उनको उन्नीस सौ पचास में वोट देने का अधिकार दिया गया था, लेकिन जो इक्कीस साल की एज बहुत ज़्यादा हो जाती है, इसे घटाकर अठारह वर्ष की की वर्ष की आयु की गई, जो कि इकसठवें संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया था। तो ये जो घटाई गई थी हमारी जो आयु घटाई गई थी वोट देने की इक्कीस से अठारह, वह इकसठवें संशोधन में किया गया था और वो भी उन्नीस सौ अट्ठासी में आया था। एकल नागरिकता, ठीक है, आप अमेरिका में जाएंगे तो आपको अमेरिका में अमेरिका में कुछ इस तरीके से मैं बना देते हैं, तो अमेरिका में कुछ आपको यहाँ पर अमेरिका की सिटीजनशिप देखने को मिलेगी, ठीक है। फिर यहाँ पर जो अलग अलग राज्य हैं, ठीक है, यहाँ पर न्यूयॉर्क हो गया, सिलिकॉन वैली हो गया यहाँ पर, तो जो कुछ इस तरीके के जो राज्य हैं, न्यू मैक्सिको हो गया, तो इन राज्यों की अपनी अपनी स्टेट की सिटीजनशिप है, तो डबल सिटीजनशिप आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। लेकिन भारत में सिर्फ आपको एकल, यानी कि आप भारत के नागरिक हैं और किसी राज्य के नागरिक नहीं हैं, तो ये एकल नागरिकता आपको देखने को मिलेगी। फिर इसके बाद देखें तो आपातकालीन प्रावधान भी रखे गए हैं, ठीक है। अगर किसी भी प्रकार की कोई भी ऐसी घटना घटती है जिसमें कि राज्य अपने हिसाब से काम करने लग जाएं या फिर संविधान के अनुसार ना चल पाए, तो अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ के तहत आपातकालीन लगाकर यहाँ पर एक भारत के अंदर काम किया जा सकता है, ये एक यूनियन बन जाता है। तो आपातकालीन प्रावधान है, इसका भी अलग चैप्टर है, इसको भी डिटेल में हम पढ़ेंगे। सामाजिक आर्थिक न्याय, ठीक है, सामाजिक और आर्थिक न्याय की बात की जाए, इकोनॉमिक हो गया या सोशल न्याय हो गया, इसको कैसे दिया जाए, तो डीपीएसपी यहाँ पर आ जाते हैं। साथ ही राजनीतिक न्याय देने की बात कहें तो मौलिक अधिकार आ जाते हैं, फंडामेंटल राइट। तो इन सब का समन्वयन आपको देखने को मिलेगा कि किसी भी प्रकार का न्याय यहाँ पर लोगों को दिया जा सके, इसलिए यह प्रावधान रखे गए। न्याय संगत और गैर न्याय संगत अधिकारों का अद्वितीय मिश्रण सप्रू समिति, ठीक है, सप्रू समिति बनी थी तो उसने यह प्रावधान सजेस्ट किया था। न्याय संगत और गैर न्याय संगत अधिकारों का अद्वितीय मिश्रण, ठीक है, जो न्याय संगत अधिकार हैं प्लस जो गैर न्याय संगत अधिकार हैं, इनका मिश्रण आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जो कि सप्रू समिति इसकी रिकमेंडेशन थी। स्वतंत्र संघीय विशेषता और एकीकृत न्यायपालिका, एकात्मक विश्लेषण, ठीक है, संघीय विशेषता भी है, स्वतंत्र हैं सारे के सारे राज्य वगैरह भी अपने हिसाब से काम कर सकते हैं, ठीक है, और एकीकृत न्यायपालिका है, ठीक है। अब आप यहाँ पर समझे, यह तो हमारा सेंट्रल हो गया, ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट हो गया ऊपर, फिर नीचे हो जाएंगे राज्य, स्टेट हो गए, फिर यहाँ पर हो जाएंगे हाई कोर्ट। तो देखिए सुप्रीम कोर्ट, उसके नीचे हाई कोर्ट, फिर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स आ जाते हैं, ठीक है। तो यह तो एकीकृत है, यह अलग अलग नहीं है, ठीक है, एकीकृत है। साथ ही जो संघीय विशेषता देखने को मिलती है, यह केंद्र सरकार है, राज्य सरकार है, तो यह तो इंडिपेंडेंट काम कर लेती है, राज्य अपने हिसाब से काम कर लेते हैं, केंद्र अपने हिसाब से काम करता है। साथ ही अगर सुप्रीम कोर्ट की बात की जाए, हाई कोर्ट की, तो सुप्रीम कोर्ट के नीचे हाई कोर्ट आता है, हाई कोर्ट के नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वह आते हैं। तो यह एक ही होते हैं, मतलब एक हायरार्की चलती है कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट। अगर आपको डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में न्याय नहीं मिला तो आप हाई कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है, और अगर हाई कोर्ट में न्याय नहीं मिला तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो यह एकात्मकता देखने को मिलती है, ये एक विशेषता है, एक एकीकृत न्यायपालिका जिसको बोलते हैं, ठीक है।
स्वतंत्र निकाय, स्वतंत्र निकाय से जैसे बात करें इलेक्शन कमीशन, चुनाव आयोग हो गया जो कि अनुच्छेद 324 में आता है। महालेखाकार अनुच्छेद 148 में आता है, कैग जिसको बोलते हैं हम। फिर लोक सेवा आयोग UPSC जिसको हम पढ़ रहे हैं, जो कि अनुच्छेद 315 से 323 तक आता है। भारत के लोकतांत्रिक प्रणाली के प्रहरी के रूप में जाने जाते हैं। वॉच डॉग की बात करें अगर, तो यह जो हमारे स्वतंत्र निकाय हैं, यह स्वतंत्र रूप से काम कर सकते हैं। संविधान में इनकी बात कही गई है, इनके अनुच्छेद दिए गए हैं ताकि यह स्वतंत्र रूप से काम करें। और अगर यह स्वतंत्र रूप से काम करेंगे तो लोकतंत्र जो लोकतांत्रिक प्रणाली है इसकी रक्षा कर सकते हैं, देख रेख कर सकते हैं। इसलिए इन निकायों को यहाँ पर शामिल किया गया है। तीसरे स्तर की सरकार, अभी तक हमने देखा केंद्र सरकार है, फिर राज्य सरकार है, अब तीसरे स्तर की सरकार पंचायतें, पंचायतें और नगर पालिका, ठीक है, पंचायत और नगर पालिका तीसरे स्तर की सरकार भी आपको देखने को मिलती है, जो कि अनुसूची 11 और 12 में आपको देखने को मिलेगी। और डिटेल चैप्टर है इनके, तो हम आगे डिटेल में भी इनको पढ़ेंगे। अब आगे बढ़ें तो देखिए कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस में था, तो उसमें तीन सौ पंचानवे आर्टिकल्स थे, अनुच्छेद 22 भाग थे, 8 शेड्यूल अनुसूचियां थी। और आज का संविधान देखें तो इसमें लगभग 448 आर्टिकल्स हैं, 25 पार्ट्स हो गए हैं और 12 शेड्यूल। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर आपको डिफरेंस नज़र आ रहा है। इसलिए हमारा संविधान जीवित संविधान कहा जाता है, संविधान जीवित, जीवित संविधान कहा जाता है, क्योंकि हमारा संविधान बढ़ता ही चला जा रहा है और नए नए प्रावधान आ रहे हैं, जो जो सिचुएशन आ रही है उस हिसाब से हमारा संविधान इवॉल्व हो रहा है। अब आगे बढ़ के देखते हैं तो संविधान की कुछ सीमाएं भी हैं। कैसे? केंद्रीकृत राष्ट्रीय एकता का विचार, ठीक है, यह यहाँ पर संविधान की सीमाएं हैं, जैसे कि केंद्रीकृत राष्ट्रीय एकता का विचार। भारतीय संविधान में राष्ट्रीय एकता के लिए केंद्रीकृत दृष्टिकोण अपनाया गया है, ठीक है। अब देखिए केंद्रीकृत कैसा, यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है, तो यह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिसको हम बोलते हैं। आपके पास नागरिकता किसकी है, सिटीजनशिप इंडिया की है, ठीक है। तो अगर आपको केंद्रीकरण देखना है, राष्ट्रीय एकता देखनी है, तो सिंगल सिटीजनशिप वाला कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है, और सेंट्रल गवर्नमेंट जो कि डायरेक्ट पब्लिक के द्वारा चुनी जाती है, तो इसलिए इसको राष्ट्रीय एकता का विचार भी कहा जाता है। राष्ट्रीयकृत दृष्टिकोण अपनाया जाता है भारतीय संविधान में राष्ट्रीय एकता के लिए। तो इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। इसकी यह एक तरीके से सीमा है कि केंद्र पर निर्भर है एकीकरण के लिए, ठीक है। अब राज्यों को देखिए तो राज्य तो अपने अपने हैं, स्टेट अलग अलग हैं तो स्टेटों पे नहीं, केंद्र पर यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा। लिंग न्याय के कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों की अनदेखी, ठीक है, जो लिंग न्याय है इनके जो कुछ महत्वपूर्ण मुद्दे हैं उनकी अनदेखी की गई है। संविधान ने परिवार के भीतर लिंग न्याय के कुछ महत्वपूर्ण मुद्दों की अनदेखी की है, जो कि वेरियस चैप्टर में हम आगे जब पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा कि क्यों ऐसी बात कही गई है। क्योंकि आप आज के समय में देखिए महिलाओं, L G B T community, L G L G B T, तो यह लोग अपने अधिकारों के लिए आज भी लड़ रहे हैं, महिलाएं आज भी अपने अधिकारों के लिए लड़ रही हैं, इनके लिए अलग प्रावधान करने पड़ रहे हैं। आज भी सुप्रीम कोर्ट इनके पक्ष में फैसले सुना रहे हैं, सरकार को सचेत करते रहते हैं, इनके अधिकार दो। थर्ड जेंडर की बात की जाती है, तो एक परिवार के अंदर इनके जो राइट्स हैं, मुद्दे हैं, इनकी अनदेखी तब की गई और आज भी हमें देखने को मिल रही है, जिनको हमें दूर करना है आगे आने वाले टाइम में। कुछ मौलिक सामाजिक आर्थिक अधिकारों की भूमिका, ठीक है, कुछ बुनियादी सामाजिक आर्थिक अधिकारों को मौलिक अधिकारों के बजाय निदेशक सिद्धांतों के अनुभाग में रखा गया है, जिससे ये अधिकार संविधान के मौलिक भाग का हिस्सा नहीं बन सके, बने, ठीक है। देखिए कुछ ऐसे मौलिक अधिकार हैं जो सामाजिक और आर्थिक रूप से हैं, जो कि हमारे मौलिक अधिकारों वाला चैप्टर है उसमें नहीं है, उसके बाहर है, ठीक है, जो कि हम पढ़ेंगे अभी। जैसे राइट टू प्रॉपर्टी हो गया आपका, यहाँ पर 300 ए आर्टिकल आता है देखने को, और हमारे जो फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 12 से 35 तक आते हैं फंडामेंटल राइट, ठीक है। तो आप देख सकते हैं राइट टू प्रॉपर्टी यहाँ है, ना कि यहाँ। ये वाले जो हमारे फंडामेंटल राइट हैं ये कानून द्वारा प्रोटेक्ट हैं, इसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। लेकिन 300 ए वाला आर्टिकल है जो, इसके तहत राइट टू प्रॉपर्टी हम सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं जा सकते। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर प्रावधान देखने को मिलते हैं, जो कि संविधान की एक तरीके से सीमितता को दिखाते हैं कि संविधान कहाँ तक सीमित है। अब आगे बढ़ें तो हमने जैसा देखा था कि संविधान के जो प्रावधान हैं लगभग 60 प्लस देशों से यहाँ पर लिए गए हैं, 60 प्लस कंट्रीज से लिए गए हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं कि कौन सी कंट्री से कौन से प्रावधान लिए गए। तो ब्रिटिश संविधान है, यहाँ से हमने क्या क्या लिया है वह देख लेते हैं। तो संसदीय प्रणाली, जैसे कि आप देख सकते हैं यह है हमारा संसद हो गया, इसमें राज्यसभा है, लोकसभा। तो यह है हमारी संसदीय प्रणाली हमने ब्रिटेन से ली है। कानून का शासन, रूल ऑफ लॉ हमने यहाँ से लिया है। एकल नागरिकता हमने यहाँ से ली है। संसदीय संप्रभुत्ता, संसद सबसे ऊपर है, ठीक है, और संविधान सबसे ऊपर है, फिर संसद है, एक तरीके से कह सकते हैं। लेकिन संविधान की जो संसदीय संप्रभुता है कि कानून यही बनाएंगे, यही रूल्स एंड रेगुलेशन तैयार करेंगे। कैबिनेट प्रणाली, संसद है तो इनकी एक कैबिनेट होगी जो कि कार्य करेगी, रूल्स रेगुलेशन बनाएगी। विधि निर्माण की प्रक्रिया, तो यह संसद में ही होगी, किस तरीके से कानून बनाए जाएंगे, किस तरीके से रूल्स एंड रेगुलेशन रहेंगे। तो कुछ इस तरीके के प्रावधान हमने यहाँ पर ब्रिटेन से लिए।
अब देखें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है, ठीक है, जिसको कहते हैं कि या तो हमने यह 95 कॉपी पेस्ट कर दिया है 1935, या फिर हमने इसको अमेंडमेंट करके यहाँ पर लागू किया। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ से प्रावधान लिए हैं, संविधान का दो बटे तीन हिस्सा यहाँ पर हमने लिया है, ब्रिटिश संघीय योजना हमने यहाँ से ली है, राज्यपाल का कार्यालय हमने यहाँ से लिया है, न्यायपालिका ली है, लोक सेवा आयोग लिया है, आपातकालीन प्रावधान लिए हैं, प्रशासनिक विवरण हमने यहाँ से लिया है। तो इसलिए यह कॉपी पेस्ट कह देते हैं, कारण कॉपी कह देते हैं 1935 की, क्योंकि देखिए आप टू थर्ड हिस्सा हमने यहाँ से लिया है, इस एक्ट से लिया है। वहीं अगर आयरिश संविधान की बात करें तो नीति निदेशक सिद्धांत डीपीएसपी की बात करें तो हमने यहाँ से लिए हैं। राष्ट्रपति के चुनाव की विधि हमने यहाँ से ली है। राज्यसभा के सदस्यता का प्रावधान भी हमने आयरिश संविधान से लिया है। फिर अमेरिका का संविधान देखें तो यहाँ से हमने मौलिक अधिकार लिया है, स्वतंत्रता का बिल हमने यहाँ से लिया है, संघीय प्रणाली कि केंद्र होगा, राज्य होंगे, क्या क्या किसके पास पावर रहेंगी, किस तरीके से यह संघ के रूप में काम करेंगे। न्यायिक समीक्षा सुप्रीम कोर्ट वगैरह तो हमने यहाँ से लिया है। राष्ट्रीय राष्ट्रपति प्रणाली यह भी हमने यहाँ से लिया है। उपराष्ट्रपति का पद भी हमने यहाँ से लिया है। सुप्रीम कोर्ट या उच्च कोर्ट, उच्च न्यायालयों की स्वतंत्रता यह भी हमने लिया है। जब न्यायिक पूरी समीक्षा हमने ली है तो सुप्रीम कोर्ट और उनकी स्वतंत्रता भी हम यहीं से लेंगे। तो कुछ इस तरीके से आप इनको थोड़ा सा याद करके चलें, थोड़ी अपनी ट्रिक बना के चलें। फिर अगर हम देखें कनाडा का संविधान तो हमने यहाँ से संघीय व्यवस्था के साथ एकात्मक प्रवृत्ति ली है कि देखिए भारत है, राज्य हैं, तो यह संघ तो है राज्यों का भारत में, लेकिन भारत है, एकीकृत भारत है, ठीक है, एक भारत है, उसके अंदर राज्यों का संघ बना है, बना है, लेकिन भारत एक है। यह भी हमने यहाँ पर कनाडा से लिया है। केंद्र राज्य संबंध, अब देखिए जब यहाँ पर हमने राज्यों का संघ बना दिया, केंद्र है, केंद्र के नीचे राज्य हैं, तो इनके बीच में किस तरीके के संबंध होंगे वह भी हमने यहाँ पर कनाडा से लिया है। जर्मनी की बात करें, कौन सी जर्मनी? बेईमान संविधान जर्मनी का, हिटलर वाला, वहां से हमने आपातकालीन प्रावधान लिए हैं, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर बता दूं, आपातकालीन प्रावधान अलग हैं, ठीक है, और यहाँ पर आपातकालीन प्रावधान ये वाले अलग हैं, ठीक है, क्योंकि ये दोनों ही अलग हैं। यह इमरजेंसी प्रोविजंस है और आपातकालीन में संविधान किस तरीके से काम करेगा वह हमने यहाँ पर, यहाँ पर जर्मनी, बेईमान जर्मनी से लिया है। तो इसको आप देखें थोड़ा सा, और एक सेकेंड मैं आपका क्लियर ही कर देता हूँ यहाँ पर देखकर, थोड़ा सा मिसप्रिंट तो नहीं हो गया है। इमरजेंसी प्रोविज़न तो हमने वहीं से लिए हैं, इसके अलावा हाँ ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारे फंडामेंटल राइट हैं, ठीक है, जो फंडामेंटल राइट हैं, इनका सस्पेंशन सस्पेंशन हो जाएगा आपातकालीन प्रावधान में। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये प्रावधान किए गए हैं। फंडामेंटल राइट का जो सस्पेंशन है वह हो जाएगा इमरजेंसी में, और जो इमरजेंसी प्रोविजन है वह हमने यहाँ पर 1935 का जो अधिनियम है वहाँ से लिया है। और जो हमारे फंडामेंटल राइट हैं उनको सस्पेंड कर दिया जाएगा कब, जब आपातकालीन लगेगा। तो यह वाला प्रावधान हमने जर्मनी से लिया है। तो इसको आप क्लियर तरीके से ही पढ़ें, थोड़ा सा यहाँ पर मिस पीपीटी बन गई है, मिस प्रिंट आउट हो गया है, तो उसको थोड़ा सा आप सुधार लें। अब देखें ऑस्ट्रेलिया संविधान, तो ऑस्ट्रेलिया से हमने समवर्ती सूची ली है, ठीक है, कंकरेंट लिस्ट जिसे बोलते हैं। व्यापार और वाणिज्यिक स्वतंत्रता, उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र, तो कुछ यह तरीके से तीन प्रावधान हमने ऑस्ट्रेलिया से लिए। साउथ अफ्रीका से देखिए हमने संविधान संशोधन की प्रक्रिया, प्रक्रिया देखिए संविधान में संशोधन किस तरीके से होगा, किस तरीके के प्रावधान होंगे, किस तरीके की प्रक्रिया होगी, तो वह हमने साउथ अफ्रीका से लिया है। अब देखिए सोवियत यानी कि यूएसएसआर, सोवियत संविधान से हमने क्या लिया है, मौलिक कर, कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटी और समाजवादी सिद्धांत, ठीक है, सोशलिस्ट सिद्धांत, ये दोनों चीजें हमने यहाँ पर सोवियत संविधान से ली। वहीं अगर हम फ्रेंच, फ्रांस की बात करें या फ्रेंच संविधान की, तो वहां से हमने गणराज्य की अवधारणा, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत लिया। फिर देखें अगर जापानी संविधान, तो हमने यहाँ से विधिक प्रक्रिया द्वारा जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा का एक प्रावधान लिया है। और साउथ अफ्रीका वाला तो हम पढ़ चुके हैं संविधान में संशोधन की प्रक्रिया। तो कुछ इस तरीके के जो हमारे प्रमुख संविधान है दुनिया के, उनसे हमने कुछ इस तरीके के प्रावधान लिए हैं, जो कि आपको पता होना चाहिए, आइडिया होना चाहिए। आप एक माइंड मैप बना के चलें कि कहाँ से क्या लिया है। हालांकि आगे आने वाले चैप्टरों में इनको मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा, मौलिक कर्तव्य हम डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। प्रीएम्बल में हम स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्वता या गणराज्य की अवधारणा यह पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से, और हम जो संविधान संशोधन की प्रक्रिया है वह इसका अलग चैप्टर पढ़ेंगे, तो यह डिटेल में भी हम पढ़ेंगे, लेकिन आपको एक तरीके से याद होना चाहिए, इसलिए मैंने आपको यही इसी चैप्टर में पढ़ा दिया है। अब अगर आगे बढ़ें तो आपके लिए एक क्वेश्चन है, तो आप इस क्वेश्चन को पढ़ें, वीडियो को रोक कर पढ़ें और इस क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट में, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, क्योंकि इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन से संविधान से, कौन से देश के संविधान से कौन सा प्रावधान लिया गया है। इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दें। अब आगे चलते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और बनता है यहाँ पर कि उन्नीस सौ सैंतालीस जो संविधान सभा थी उसमें लगभग पंद्रह महिला सदस्य थी, ठीक है, कुल पंद्रह महिलाएँ सदस्य थीं जिन्होंने भारतीय संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इन महिलाओं की यहाँ पर सूची दी गई है, जिनके नाम है सरोजिनी नायडू, दुर्गाबाई देशमुख, रेणुका रे, हंसा मेहता, एनी मैकारेन, कमला चौधरी, राजकुमारी अमृत कौर, विजय लक्ष्मी पंडित, दक्षायनी बेलायुधन, बेगम एजाज रसूल, लीला रॉय, पूर्णिमा बनर्जी, सुचेता कृपलानी, अम्बू स्वामीनाथन, मालती चौधरी। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आएगा कि जब भारतीय संविधान की सभा बनी उसमें कितनी महिलाएं थी, तो एक ऑप्शन तो आपको दे दिया जाएगा कि पंद्रह महिलाएं थी, ठीक है। अब या फिर ऐसा पूछ सकते हैं कि जब भारतीय संविधान सभा उन्नीस सौ सैंतालीस थी उसमें पंद्रह महिलाएं थीं, अब इनके नाम दे दिए जाएंगे, ठीक है। तो ऑप्शन वन में ये रख दिया जाएगा, ऑप्शन टू में ये रख दिया जाएगा, फिर ऑप्शन थ्री में पूछा जाएगा कि नहीं ये तीनों महिलाएं थीं, ऑप्शन चार में पूछा जाएगा कि यह सभी महिलाएं थीं, और एक ऑप्शन यहाँ पर गलत रहेगा, दो ऑप्शन गलत हो सकते हैं। तो आपको कुछ नाम याद होने चाहिए, जैसे कि सरोजिनी नायडू का नाम आप याद रख सकते हैं, हंसा मेहता जी का नाम याद रख सकते हैं, राजकुमारी अमृता कौर का नाम अच्छे से आसानी से याद हो जाता है, मालती चौधरी हो गए, अम्मू स्वामीनाथन, सुचेता कृपलानी हो गए, ठीक है, बेगम एजाज रसूल हो गई, दक्षायनी बेलायुधन हो गई, विजय लक्ष्मी पंडित हो गए। तो कुछ नाम आपको आसानी से याद हो सकते हैं, सिंपल है। तो कुछ नाम याद रखें और इन्हीं में से आपका ऑप्शन बन जाता है। और पंद्रह नाम है तो आप आसानी से याद रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यह आज का हमारा लेक्चर रहा। अगला लेक्चर रहेगा जो वो भारत की प्रस्तावना, प्रीएम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना, इस पे रहेगा। तो यह चैप्टर मिस ना करें, वीडियो को लाइक करें अगर पसंद आता है, कमेंट करके सारे क्वेश्चन के आंसर दें और कोई भी सजेशन है तो वह भी बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अब जो वीडियो आएगा तो आपका कोई भी लेक्चर मिस ना हो। और प्लेलिस्ट मैंने इसकी बना दी है तो आप प्लेलिस्ट से भी वीडियो देख सकते हैं। बाकी के अगर आपने पिछले लेक्चर नहीं देखे हैं तो वह भी देख लें, वह भी डिटेल में यहाँ पर एनालिसिस हो चुका है। तो आज का हमारे यहाँ लेक्चर समाप्त होता है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।